इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत बच्चों में यह सिर्दर्द, दांत दर्द, शरीर में दर्द, बुखार और सामानि सर्दी जैसी स्थितियों का इलाज करता है। पायर जैसे एक ड्रॉप मौखिक रूप से प्रति दिन एक नियत समय पर दी जाती है। हालाकि इस दवा को भोजन से पहले या बाद में लिया जा सकता है। यह भोजन के बाद सबसे अच्छा दिया जाता है क्योंकि यह खाली पेट की अंदरूनी परत में जलन पैदा कर सकता है। खुराक और अवधी आपके बच्चे की उम्र, शरीर के वजन और संक्रमन की गंभीरता पर निर्भर करेगी। इसलिए अपने बच्चे के डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक समय और तरीके से चिपके रहें। यदि आपका बच्चा दवा लेने के 30 मिनिट के भीतर उल्टी करता है, तो बच्चे को शांत होने दे और वही खुराक दोहराएं। इस दवा के सयोजन में अपने बच्चे को देने से पहले हमेशा किसी भी अन्य दवाओं की सामगरी की जांच करें। आम तोर पर यह दवा बच्चों द्वारा अच्छी तरह सहन की जाती है। हाला कि कुछ बच्चों में अपच, मतली और उल्टी जैसे अस्थाई दुश प्रभाव हो सकते हैं। अपने चिकित्सक से परामर्ष करें यदि ये प्रकरण आपके बच्चे के लिए परिशान करने वाले हो जाते हैं। ये दवा अक्सर सुरक्षित और प्रभावी मानी जाती है, लेकिन सभी के लिए उप्युक्त नहीं हो सकती है। अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आपके बच्चे का रक्त संबंधी किसी विकार का इलाज चल रहा है, उसे किसी ओशधिय योगिक से अलजी है, या उसे कोई जन्म दोश, यकृत हानी, या गुर्दा रोग है। यह आपके बच्चे के डॉक्टर को इस दवा की खुराक और उप्युक्ता का बहतर तरीके से मुल्यांकन करने में मदद करेगा। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। झाल झाल जाल झाल झाल जाल